तो दोस्तों आज मुकाबला था 30 मुकाबलों के बाद ILT20 में पहले क्वालिफायर का। पहला क्वालिफायर हुआ Gulf Giants और Desert Vipers के बीच में। Gulf Giants ने toss जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया और दोनों ही टीमों की तरफ यश हम एक बार नजर डालेंगे और देखना होगा कि क्या-क्या बदलाव किए गए आज के इस मुकाबले में।
बिल्कुल, यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं तो प्लेइंग 11 में एंगस एटकिंसन, ल्यूक वुड और Wanindu Hasaranga प्लेइंग 11 में आए थे फॉर Desert Vipers. और उधर ही Gulf Giants के लिए हमने देखा कि Chris Jordan वो टीम में आए थे।
जी
इवन Chris Lynn को वापस लाया था टीम में, उनको सबको रेस्ट दिया था। तो बहुत बढ़िया उनकी एक दोनों इलेवेंस थे यहाँ पर।
करेक्ट।
और Gulf Giants toss जीत कर, जैसे आपने बोला, बॉलिंग का फैसला किया था उन्होंने,
लेकिन यहाँ पर Desert Vipers की हालत बड़ी पतली हो गई थी क्योंकि पावर प्ले में उनके सिर्फ 36 रन बने और 3 विकेट उनके जा चुके थे। लेकिन उसके बाद जो मिडिल ऑर्डर थी Desert Vipers की वो काम आ गई। सैम बेलिंग्स, हसरंगा, Tom Curran और Sherfane Rutherford. Sherfane Rutherford retire hurt हुए, उसके बाद वो वापस आए बल्लेबाजी करने के लिए और तूफान सा मचा दिया, लड़ी लगा दी छक्के और चौकों की। 19 गेंदों में 37 रन देकर, जहां पर ऐसा लग रहा था कि 140 भी नहीं बनेंगे, वहां पर Desert Vipers ने 178 रन बनाए।
नहीं बन पाएंगे। बिल्कुल 179 रन्स का लक्ष्य था उनके लिए, Gulf Giants के लिए। और बॉलिंग कार्ड पर एक बार नजर आए, डोमिनिक ड्रेक्स ने 4 ओवर में 36 रन देकर एक विकेट लिया। संचित शर्मा थोड़े महंगे साबित हुए, उनको 2 ही ओवर दिए। डेविड वीसा आखिरी ओवर में उन्हें काफी रन मारे गए थे। उसके बाद अगर हम देखें तो Chris Jordan pick of the bowlers थे, 3 विकेटें उन्होंने ली। अयान अफजल खान ने एक ओवर में 2 रन देकर एक विकेट लिया। तो बॉलिंग के हिसाब से तो बहुत बढ़िया उनका प्रदर्शन था शुरुआत में, लेकिन Gulf Giants को 179 का टारगेट था।
बिल्कुल 179 का टारगेट दुबई के इस विकेट पर always it was going to be a daunting task, लेकिन Gulf Giants की शुरुआत बहुत ही बेहतरीन हुई। लिन और विंस, क्योंकि टॉम बैंटन इंजर्ड हो गए थे इसलिए वो ओपनिंग में नहीं आए, लेकिन Chris Lynn और विंस ने अच्छी शानदार शुरुआत की। पावर प्ले में 50 रन के पार विदाउट एनी विकेट जाने वाली ये Gulf Giants अचानक से स्पीड ब्रेकर लगा और वो भी हसरंगा नाम के स्पीड ब्रेकर से इनका इनकी टक्कर हुई। एक नहीं, दो नहीं, तीन बार 3 विकेट चटकाए हसरंगा ने अपने 2 ओवर में और उसके बाद वापसी करना बड़ा मुश्किल था। रिक्वायर्ड रन रेट लगातार बढ़ता गया। कार्लोस ब्राथवेट भी धीमा खेले और हेटमायर आउट होने के बाद मिडिल ऑर्डर पूरी तरीके से चरमरा गया और आखिरकार Tom Curran के 4 विकेट्स की बदौलत Gulf Giants को Desert Vipers ने पटकनी दी 19 रनों से।
क्या बात है। बॉलिंग कार्ड पर एक बार नजर डालें तो शेल्डन कॉटरेल ने आखिर में अपना तीसरा ओवर डाला। एटकिंसन इकोनॉमिकल थे, ल्यूक वुड बहुत बढ़िया, 4 over 26 2 wicket. Tom Curran pick of the bowlers थे, 4 विकेट लिए 4 ओवर में 31 रन देकर। हसरंगा ने 3 ओवर में 36 रन देकर 3 विकेट लिए, पूरी कमर तोड़ दी उनके बैटिंग की। 13 एक्स्ट्रास लेकिन एक सौ उनसठ पर ऑल आउट कर दिया।
तो इस प्रकार से Desert Vipers ने बिल्कुल सभी लोगों के एक्सपेक्टेशंस को तोड़ते हुए टॉप फेवरेट्स Gulf Giants को 19 रनों से हराया। Sherfane Rutherford ने एक शानदार धुआंधार पारी खेली, चार विकेट निकाले Tom Curran, तीन विकेट निकाले हसरंगा ने और 19 रनों से जीतकर Desert Vipers have become the first finalist of this particular tournament. तो वो तो जा चुके हैं फाइनल्स में, लेकिन Gulf Giants को अब रुकना होगा। कल दोस्तों एक बहुत ही जबरदस्त एलिमिनेटर खेलना जाने वाला है और ये खेला जाने वाला है MI Emirates और dubai कैपिटल्स के बीच में।
dubai का।
इस एलिमिनेटर में जो जीतेगा उसका मुकाबला आगे जाकर होगा Gulf Giants के साथ, और उस मुकाबले में जो जीतेगा उसका मुकाबला फाइनल में होगा Desert Vipers के साथ।
हाँ, ओ हो हो हो, मैं तो थक गया भाई साहब।
<laughs> तो ये है कहानी ILT20 की। Desert Vipers जीत चुके हैं, जा चुके हैं फाइनल में, और कल एलिमिनेटर होगा MI Emirates और dubai कैपिटल्स के बीच में। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आप हमारे साथ जुड़े आज के इस प्रसारण में। Digital 2 Sports है आपका मंच, जहां पर हम आपके लिए लेकर आते हैं cricket का जलवा हर पल। Yash, thank you very much bro. और दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और हम सारे प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं। Thank you for being a part of Digital 2 Sports. See you very soon.